राम राम दोस्तों, Aryavart में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, कल के सफर में हमने रामचरितमानस और रामायण में क्या अंतर है उसके पहले भाग को देखा था। आज हम उसके दूसरे संस्करण के बारे में बात करेंगे और इस सफर को जारी रखेंगे और पता लगाएंगे कि रामचरितमानस में और रामायण में और क्या-क्या अंतर है। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता है कि रामायण लिखा महर्षि Valmiki ने और रामचरितमानस की रचयिता थे गोस्वामी Tulsidas. रामायण और रामचरितमानस में शुरुआत के जो पांच कांड हैं वो एक समान हैं। बालकांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, किष्किंधा कांड, सुंदर कांड। लेकिन छठवें कांड के तौर पर रामायण में जिक्र है युद्ध कांड का और रामचरितमानस में जिक्र है लंका कांड का। जैसा कि आप लोगों को पता है कि भगवान राम के जो पिता थे राजा दशरथ, जब उनको पुत्र प्राप्त नहीं हो रहा था तो उन्होंने एक यज्ञ करवाया था, पुत्रेष्टि यज्ञ। रामायण में जिक्र है कि भगवान राम के पिता राजा दशरथ ने अपनी बड़ी बेटी, मतलब भगवान राम की बड़ी बहन शांता के पति ऋषि ऋष्यशृंग से पुत्रेष्टि यज्ञ करवाया था, जिसके बाद उन्हें चार पुत्रों की प्राप्ति हुई थी। मगर रामचरितमानस में ऐसा कहीं पर भी जिक्र नहीं किया गया है इस यज्ञ का। दोस्तों, रामायण के अनुसार श्री राम के वन गमन के समय दशरथ उनसे कहते हैं कि वे उन्हें कारागार में डाल दे और फिर राजा बन जाएं। क्यों? क्योंकि राजा दशरथ वचन से बंधे हुए थे जो उन्होंने अपनी रानी कैकेयी को दिया था। लेकिन रामचरितमानस में इसका जिक्र कहीं नहीं है। रामायण में यह वर्णन है कि भरत को पहले ही दशरथ की मृत्यु का आभास हो गया था। उन्होंने एक सपना देखा था कि उनके पिता काले वस्त्र पहने हुए एक रथ पर दक्षिण दिशा की ओर जा रहे हैं। लेकिन रामचरितमानस में कहा गया है कि दशरथ की मृत्यु के बाद उनका समाचार कैकेयी देश भिजवाया गया था, क्योंकि उस वक्त भरत अपनी नानी के घर थे। दोस्तों, रामचरितमानस में वर्णित किया गया है कि रावण और बाणासुर माता सीता के स्वयंवर सभा में आए थे, लेकिन उन्होंने धनुष छुआ नहीं, बिना धनुष छुए चले गए। इसका वर्णन है रामचरितमानस में। लेकिन इसका कोई वर्णन नहीं है रामायण में कि बाणासुर और रावण ये माता सीता के स्वयंवर में आए थे, मगर रामचरितमानस में इसका वर्णन है कि वो आए थे मगर बिना धनुष को छुए चले गए।
दोस्तों, अगर आप Valmiki जी की रामायण पढ़ेंगे तो Valmiki जी की Valmiki जी की रामायण में रावण, कुंभकर्ण एवं विभीषण के ग्यारह हज़ार वर्षों की तपस्या और उनके वरदानों का विस्तार से वर्णन है, मगर रामचरितमानस में इसका कोई वर्णन नहीं है। रामायण में ज़िक्र किया गया है कि मारीच मरते समय लक्ष्मण और सीता दोनों को सहायता के लिए पुकारता है। मारीच वही हिरण, मायावी हिरण जिसके पीछे भगवान राम गए थे। तो रामायण में ज़िक्र है कि मारीच मरते समय लक्ष्मण जी और सीता जी दोनों को सहायता के लिए पुकार रहा था भगवान राम की आवाज़ में। लेकिन रामचरितमानस में ज़िक्र है कि मारीच केवल लक्ष्मण जी को पुकारता है भगवान राम की आवाज़ में। रामायण में महर्षि Valmiki ने बताया है कि जब वो सोने का हिरण लक्ष्मण जी ने देखा तो लक्ष्मण जी को पहले ही संदेह हो गया था कि ये कोई सोने का हिरण नहीं है, स्वर्ण मृग नहीं है ये कोई ये कोई मायावी राक्षस है। लेकिन रामचरितमानस में बताया गया है कि लक्ष्मण केवल इतना कहते हैं माता सीता से जब मारीच भगवान राम की आवाज़ में उन्हें पुकारता है कि यह स्वर श्री राम का नहीं है, क्योंकि भगवान श्री राम पर कोई संकट आ ही नहीं सकता। उनके जितना सामर्थ्यवान इस दुनिया में कोई है ही नहीं तो भगवान राम संकट में आ ही नहीं सकते। श्री रामचरितमानस में बताया गया है कि जब लक्ष्मण जी को शक्ति बाण मार देता है मेघनाद, और हनुमान जी से सब लोग कयास लगाकर बैठे रहते हैं कि हनुमान जी ही कुछ करेंगे तो हनुमान जी लंका जाते हैं और लंका के जो वैद्य सुषेण थे, उनको उनके निवास स्थान सहित उठाकर ले आते हैं। ऐसा वर्णन है श्री रामचरितमानस में। रामायण में कहा गया है, ऐसा कुछ भी नहीं था। मतलब रामायण में इसका कोई वर्णन नहीं है कि हनुमान जी सुषेण जी को उनके निवास स्थान सहित उठा के ले आए थे। रामचरितमानस में वर्णन है कि संजीवनी बूटी लाते समय भरत जी ने हनुमान जी के ऊपर बाण चलाया था, फिर दोनों के बीच में संवाद हुआ था, मगर Valmiki रामायण में इसका ज़िक्र कहीं नहीं है। तो दोस्तों, उम्मीद है आज का सफ़र भी आप लोगों को पसंद आया होगा। अपना प्यार बनाए रखिए, Aryavart को सब्सक्राइब कीजिए, लोगों तक जानकारी पहुंचाइए। बहुत बहुत शुक्रिया आपके व्यूज़ का, आपके कमेंट्स का। मैं कोशिश करूँगा कि मैं सबके कमेंट्स का रिप्लाई कर पाऊँ, लेकिन मैं आप सभी का आभार प्रकट करना चाहता हूँ। अपना प्यार बनाए रखिए।